अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह दोस्तों, welcome to Bilal Moin channel. आज हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम फेस हो रही हैं। स्पेशली सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा, वो तमाम फैमिलीज़ जो कि आ रही हैं ओमान, उनमें से बहुत सारे लोगों को वहाँ से पाकिस्तान या इंडिया या जहाँ से भी वो लोग आ रहे हैं उनको बोर्डिंग पास ही नहीं इशू किए जा रहे। उसकी वजह यह है कि वो लोग अपने साथ बुकिंग नहीं लेके आ रहे होटल्स की। सो बुकिंग्स आप लाजमी अपनी करवाएं, क्योंकि देखें आपको घर जाना है या आपको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में जाना है, उसका फैसला यहाँ एयरपोर्ट पे उतरने के बाद होगा। जो कमेटी मैंने बताया कि एक है जो डिसाइड करती है कि इनको घर भेजना है या इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन होटल में भेजना है जहाँ पे आपने बुकिंग करनी है, वो यहाँ पे करेगी। लेकिन वहाँ से अगर आप हाथ में बुकिंग ही नहीं लेके जाएंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम होगी, आपको बोर्डिंग पास नहीं दिया जाएगा। सो अगर आपने बुकिंग करवानी है तो जिससे भी आप बुकिंग करवा रहे हैं, मेरी एक टिप है ये, आप उनसे पहले से ही बात कर लें कि भैया अगर हमें जाने दिया घर तो हम आपको इतना परसेंट चार्ज देंगे, अगर नहीं जाने दिया घर तो फिर हम आपके होटल में रहेंगे। क्योंकि क्या होता है उनको भी बुकिंग पूरी करनी पड़ती है। और कुछ लोग मुझे कह रहे हैं कि हमसे फुल चार्ज लिया जाता है। देखिए फुल तो चार्ज नहीं होना चाहिए, ये तो खैर नाइंसाफ़ी है। अगर आप सात दिन बुक करवा रहे हैं और अगर आपको घर जाने दिया जाता है तो क्वारंटाइन के पैसे तो आपके गए। सो उसके लिए एक सजेशन है, आपको ये नंबर स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे, आप इन नंबर्स पे राब्ता करें और इनसे अपना इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन जो है वो बुक करवाएं। लेकिन इनसे बात कर लें आप पहले ही कि अगर हमें घर जाने दिया तो कुछ परसेंटेज जो भी इनका एक दिन का या दो दिन का किराया आपका लगेगा वो काटेंगे, बाकी पैसे ये आपको रिटर्न कर देंगे। आ, ये इस एक कम अज़ कम आपके लिए हो सकता है। अगर आप इनसे राब्ता करेंगे तो ये आपको, ये मैंने इनको रिक्वेस्ट की है बेसिकली। नॉर्मली तो क्या होता है कि फुल बोर्ड करवाना पड़ता है, होटल्स ऑक्यूपेंसीज फुल हैं आजकल, बिल्कुल भी जगह नहीं है, आपको पता है हर होटल फुल हुई है और बहुत ज़्यादा क्योंकि एक रश है तो इस वजह से बहुत मसले मसाइल हैं। लेकिन बहरहाल फिर भी इंशाल्लाह ये मेरे जो देखने वाले हैं उनके लिए ज़रूर कॉपरेट करेंगे ये लोग। सो ये तो था स्पेशल एक नोट, लाजमी आप अपनी बुकिंग्स करवाएं। जो भी पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश से यहाँ पर आ रहा है, बुकिंग का पेज उसके पास उस एयरपोर्ट पे, उसके मुल्क पे ही एयरपोर्ट पे वो पूछेंगे उससे। सो उसके बाद हम डिस्कस करते हैं रोड एक्सीडेंट्स में काफ़ी कमी आई है अल्हम्दुलिल्लाह, ये खुश आइंद बात है। इसमें बहुत सारे सेफ्टी मेजर्स वगैरह लिए गए हैं और बहुत ज़्यादा मतलब पब्लिक अवेयरनेस दी गई है मोबाइल यूज़ की स्पेशली, ताकि लोग जो है वो मोबाइल यूज़ की वजह से इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो एक्सीडेंट्स के केसेस हो रहे हैं। उसके साथ ही साथ बिज़नेस में जो है वो काफ़ी बूम आएगा। मैं अपनी पिछली तीन दिन की वीडियोस में आप ये मुसलसल सुनते होंगे मेरे मुंह से, आज मिनिस्टर का भी एक बयान आया है, उसमें भी यही कहा गया है कि बिज़नेस जो है ये जो लॉन्ग टर्म रेजिडेंसी देने का ऐलान किया गया है, इसकी वजह से बिज़नेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा बूम करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, night ban में कुछ चीज़ों को मज़ीद इजाज़त दे दे दी गई है खोलने की, जैसे कि टायर शॉप है और जो अपना पंप पे पंप पे पेट्रोल स्टेशन पे जो है, कुछ उसमें मेंशन किया गया है कि जो होम डिलीवरी, अब होम डिलीवरी खाने की है या होम डिलीवरी ग्रॉसरी की है या होम डिलीवरी जो फेडेक्स और एरामेक्स और डीएचएल वगैरह टीसीएस डिलीवरी होती है वो है, ये वल्लाहु आलम इसमें कोई क्लैरिफिकेशन इसकी नहीं की गई। होम डिलीवरी में नॉर्मली तो तमाम चीज़ें कवर हो जाती हैं, लेकिन अगर restaurants बंद होंगे तो फूड की या होम डिलीवरी कैसे होगी, ये एक छोटा सा इसमें एम्बिगिटी है।
अच्छा, उसके साथ ही साथ टिकटॉक को बैन करने के लिए पाकिस्तान में जो है स्पेशली एक कोर्ट ने डिसीजन दी है और अच्छी अच्छी डिसीजन है बिल्कुल, क्योंकि जिस हिसाब से इस वक्त बेहयाई और उरियानी फैल रही है टिकटॉक पे, उसको बैन होना ही चाहिए। सो और सऊदी अरेबिया ने भी तकरीबन 100 प्लस चाइनीज़ ऐप जो हैं वो बैन किए हैं। उनमें उन्होंने ये रीज़न दी है कि ये फेक जो है अपना प्रमोशंस करके और लोगों को लूट रहे हैं उन वेबसाइट्स के ऊपर, इसलिए उनको बैन किया गया। यहाँ पे भी बहुत सारे ऐसे फेक वेबसाइट्स भी हैं, ईमेल्स भी आती हैं लोगों को, कॉल्स भी आती हैं, मैसेजेस भी आते हैं। तो आप फेक लोगों से और फेक जो आपको मतलब लूटने के चक्कर में होते हैं फ्रॉडियों से थोड़ा बच के रहिएगा। किसी को भी अपना password, pin number, mobile card मत दें कभी भी, ताकि आप सेफ एंड सिक्योर रहें। और वेबसाइट भी बहुत सारी ऐसी होती हैं जिस पर आप अपना सीवीसी और अपना कार्ड नंबर जो है बैंक का वो डालते हैं, सो वो उसको हैक कर लेते हैं और उसके बाद फिर आपकी पेमेंट ट्रांजैक्शंस होती रहती हैं। ये थी कुछ अपडेट्स। मुझे दें इजाज़त, दुआ में याद रखें, अपना अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।